नमस्कार, मेरा नाम ज्ञानेश्वर है और आप देख रहे हैं Live Cities डॉट इन। पिछले कई दिनों से हम लोग संसदीय चुनाव 2000 के लोकसभा चुनाव को लेकर चर्चा कर रहे हैं, seat sharing को लेकर चर्चा कर रहे हैं, Bihar का मिजाज बता रहे हैं, दावेदारी बता रहे हैं। seat sharing NDA में करीब करीब फाइनल है, रालोसपा और लोजपा की सीटें फाइनल होनी है, बाकी तो तय ही हो गया है कि जदयू और भाजपा बराबर बराबर सीटों पर लड़ेंगे। पर आज हम बात करने जा रहे हैं 2019 के लोकसभा चुनाव में महिला उम्मीदवारों की दावेदारी का, हिस्सेदारी की बात भी है, आधी आबादी की। हम कुछ पुराने आंकड़ों को लेकर आए हैं और भविष्य की संभावनाओं को तलाश रहे हैं। 2004, 2009, 2014 के इलेक्शन के जो रिजल्ट्स हैं और जो उम्मीदवार थे उसके एनालिसिस हमने करी है और जो उम्मीदवार हमें दिख रहे हैं, बात सही भी है कि महिला उम्मीदवार जहां कहीं भी दिख, दिखी हैं वो ऑन बिहाफ ऑफ दिखी हैं, मतलब किसी न किसी कारण से उनको टिकट दिया गया है, स्वतंत्र हैसियत नहीं है। किसी को उनके पति के कारण टिकट मिला, किसी को उनके पिता के कारण टिकट मिला, तो वो जो सिस्टम चला आ रहा है उसी सिस्टम में वो टिकट हासिल कर रही हैं। शुरुआत हम करते हैं 2004 के चुनाव से, क्योंकि 2004 और 2009 के चुनाव को एनालाइज किया जा रहा है 2019 के seat sharing को लेकर एनडीए में। वैसे 2014 की दावेदारी भी देखी जाएगी। 2004 में हमने देखा कि तीन उम्मीदवार चुनाव जीतकर सांसद संसद पहुंची। कांग्रेस से रंजीत रंजन सहरसा से चुनाव जीती थी 2004 में। सुपौल 2004 में सहरसा से चुनाव जीती थी। 2004 में सुपौल नहीं था लोकसभा क्षेत्र, सहरसा और मधेपुरा हुआ करता था। कांति सिंह arrah से जीती थी और मीरा कुमार सासाराम से जीती थी, मतलब दो कांग्रेस के और एक, दो कांग्रेस और एक राजद के। कांति सिंह राजद से जीती थी। बीजेपी से कोई उम्मीदवार, महिला उम्मीदवार ने सफलता हासिल नहीं की थी 2004 के चुनाव में। तीन सांसदों की संख्या 2004 के चुनाव में हुई महिला जीतने वालों की। पर एक उपचुनाव हुआ विक्रमगंज लोकसभा क्षेत्र को लेकर, तब विक्रमगंज लोकसभा क्षेत्र हुआ करता था। अजीत कुमार सिंह जदयू के प्रत्याशी थे, 2004 में चुनाव जीते थे, लेकिन बीच समय में ही उनका निधन हो गया, उपचुनाव कराया गया और मीरा सिंह, meena singh चुनाव जीती जदयू उम्मीदवार की हैसियत से, meena singh.
ये 2004 का आंकड़ा है। 2009 के आंकड़े को देख रहे हैं तो 2009 में हमने पाया कि पांच महिला सांसद बनी। पांच महिला सांसद बनी। शिवहर से रमा देवी बीजेपी से, उजियारपुर से अश्वमेध देवी जदयू से, arrah से मीना सिंह जदयू से और सासाराम से मीरा कुमार कांग्रेस से। पांचवी सांसद पुतुल कुमारी चुनाव जीती थी उपचुनाव में। 2009 के चुनाव में दिग्विजय सिंह निर्दलीय जीते थे बांका से, लेकिन बाद में उनका निधन हो गया था और जब उपचुनाव हुआ तो putal singh चुनाव जीती, जो दिग्विजय सिंह की पत्नी है। अब बात करते हैं 2014। 2014 में किस पार्टी ने कितनी महिलाओं को टिकट दिया, इस पर गौर करने की ज़रूरत है। हम सबसे पहले बीजेपी बीजेपी ने रमा देवी को उम्मीदवार बनाया शिवहर से और putal singh को बांका से। 2014 में NDA में तीन पार्टी थी, बीजेपी, एलजेपी और आरएलएसपी। बीजेपी ने 30 सीटों पर चुनाव लड़ा था, एलजेपी ने 7 सीटों पर चुनाव लड़ा था और आरएलएसपी ने 3 सीटों पर चुनाव लड़ा था। तो 30 सीटों में बीजेपी ने दो महिला प्रत्याशी बनाए, रमा देवी और putal singh को। इनमें रमा देवी शिवहर से चुनाव जीत गई, putal singh बांका से चुनाव हार गई। कड़ा मुकाबला हुआ था जयप्रकाश नारायण यादव के साथ राजद के उम्मीदवार, पर putal singh चुनाव हार गए। एलजेपी ने अपनी सात सीटों में एक महिला प्रत्याशी को उम्मीदवार बनाया, बीना देवी को, जो कि बाहुबली सूरजभान सिंह की पत्नी है। सूरजभान सिंह खुद चुनाव नहीं लड़ने की स्थिति में थे, इसलिए बीना देवी को प्रत्याशी बनाया गया मुंगेर से और वह चुनाव जीत गई। तब उन्होंने जदयू प्रत्याशी ललन सिंह को, जो मंत्री थे, उन्हें चुनाव हरा दिया था और Bihar को चौंका दिया था। उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी आरएलएसपी को तीन सीटें मिली थी, लेकिन उसने किसी महिला प्रत्याशी को नहीं उतारा। अब जदयू की बात करें, जदयू 2014 में आपको पता है कि NDA गठबंधन से अलग था और 40 सीटों पर चुनाव वामपंथी तालमेल के साथ लड़ रहा था। इनमें से 38 सीटों पर जदयू खुद लड़ रही थी, दो सीट वामपंथी खाते में चली गई थी। तो इन 38 सीटों में जदयू ने सिर्फ दो महिला उम्मीदवारों को प्रत्याशी बनाया था। आपको पता है कि 2014 की लड़ाई बहुत कठिन थी, देश भर में मोदी महालहर चल रहा था। इसके बावजूद नीतीश कुमार चुनौती स्वीकारे थे और सभी जगहों पर प्रत्याशी उन्होंने उतारा था। तो जो दो महिला प्रत्याशी उतारी गई थी, अश्वमेध देवी उजियारपुर से उजियारपुर से सांसद थी उस समय, और दूसरी प्रत्याशी थी arrah से मीना सिंह। इनमें ये दोनों प्रत्याशी हार गए। जदयू में अश्वमेध देवी की हार जो 2009 में चुनाव जीत गई थी, इसलिए हो गई क्योंकि वहाँ उजियारपुर कुशवाहा की सबसे सुरक्षित सीट है। शायद इसी कारण 2019 के चुनाव को लेकर उपेंद्र कुशवाहा की नज़र कुछ उजियारपुर पर गड़ी है। पर वहाँ 2014 में क्या हुआ कि नित्यानंद राय भाजपा के उम्मीदवार बनाए गए। भाजपा ने माप लिया था कि अश्वमेध देवी जदयू से आ रही हैं और आलोक मेहता वे भी कुशवाहा नेता हैं, राजद से आ रहे हैं, तो दो कुशवाहा लड़ेंगे तो यादव की जीत हासिल हो जाएगी। हुआ भी ऐसा ही, अश्वमेध देवी चुनाव हार गई दो कुशवाहों की लड़ाई में, और वहाँ से नित्यानंद राय जो भाजपा के स्टेट प्रेसिडेंट हैं अभी, वे चुनाव जीत गए। arrah में मोदी महालहर में मीना सिंह भी हारी। कांग्रेस ने तीन प्रत्याशी उतारे 2014 के चुनाव में। महिला प्रत्याशी रंजीता रंजन सुपौल से, मीरा कुमार सासाराम से, ज्योति गोपालगंज से। रंजीता रंजीता रंजन सुपौल से चुनाव जीत गई। मीरा कुमार जो 2009 में सासाराम से चुनाव जीती हुई थी और लोकसभा की स्पीकर भी बनी थी, वह 2014 में चुनाव हार गई। ज्योति गोपालगंज से चुनाव लड़ी और हारी। ज्योति को गोपालगंज इसलिए भी भेजा गया था, गोपालगंज रिजर्व सीट था, कांग्रेस के खाते में गई थी, लालू प्रसाद ने डाल दिया था और कांग्रेस के पास गोपालगंज में लड़ने को कोई मजबूत उम्मीदवार नहीं था। ज्योति कभी इलाका नहीं रहा, ज्योति का इलाका कभी था ही नहीं गोपालगंज, वह तो सहार की राजनीति करती रही, भोजपुर की राजनीति करती रही। पर जब उम्मीदवार उतारने ही थे और कांग्रेस के पास कोई मजबूरी थी, कोई उम्मीदवार मिल नहीं रहा था, तो ज्योति को लड़ने को भेज दिया गया गोपालगंज और वहाँ वह बहुत बड़े अंतर से हारी। गोपालगंज की सीट पर भाजपा के प्रत्याशी जनक राम को Bihar में सबसे बड़ी जीत मिली थी, यही याद रखना होगा। आरजेडी ने, लालू यादव की पार्टी ने 2014 में सबसे अधिक महिला उम्मीदवार उतारे। राबड़ी देवी छपरा से, मीसा भारती पाटलिपुत्र से, कांति सिंह karakat से, हिना साहब सिवान से, कृष्णा यादव खगड़िया से, मतलब पांच प्रत्याशी। पांचों का बैकग्राउंड आप जानते हैं, राबड़ी देवी के बारे में बताने की जरूरत नहीं है, लालू यादव की पत्नी, मीसा भारती लालू यादव की बेटी, कांति सिंह के बारे में आपको पता है, हिना साहब शहाबुद्दीन की पत्नी, शहाबुद्दीन खुद चुनाव नहीं लड़ सकते हैं, जेल में हैं, कृष्णा यादव चर्चित रणबीर यादव की पत्नी। और इन पांचों में से सभी चुनाव हार गए। तो ये तो 2014 तक की सूरत रही। अब हम जब 2019 की बात करेंगे कि 2019 में टिकटों की दावेदारी की बात कैसे चल रही है और क्या हो रही है, तो सबसे पहले बीजेपी की बात करते हैं। बीजेपी ने 2014 में दो उम्मीदवार उतारे थे, रमा देवी और putal singh को। रमा देवी चुनाव जीत गई थी, putal singh बांका में चुनाव हार गई थी।
कहने वाले कहते हैं कि शिवहर में रमा देवी के चुनाव, रमा देवी के टिकट पर भी संकट है, पर अकेली महिला सांसद का टिकट बीजेपी काट पाएगी यह थोड़ा सा मुश्किल लगता है। वैसे रमा देवी के पास विकल्प भी तैयार है। राजनीतिक पंडित कहते हैं, राजनीतिक जानकार कहते हैं कि यदि रमा देवी का टिकट काट दिया जाता है तो लालू यादव हाथों हाथ कैच लेंगे ये, और रमा देवी को मोतिहारी में महागठबंधन का उम्मीदवार बना दिया जा सकता है और ऐसी स्थिति में राधा मोहन सिंह बहुत टफ मुकाबले में फंस जाएंगे। putal singh 2014 में दिग्विजय सिंह की पत्नी 2014 में बांका में बीजेपी की प्रत्याशी थी। 2019 में वह चुनाव लड़ेंगी, पर किस पार्टी से लड़ेंगी यह देखा जाना है। भाजपा में तो हैं ही, पर इधर के दिनों में उन्होंने नीतीश कुमार से भी मुलाकात की है। जब इसका मतलब यह है कि जदयू से भी इच्छा रखती हैं। यहाँ बताना जरूरी है कि दिग्विजय सिंह समता पार्टी के संस्थापकों में थे। जब लालू यादव से बगावत कर जॉर्ज फर्नांडिस और नीतीश कुमार समता पार्टी का गठन कर रहे थे तो जिन लोगों ने बुनियाद रखी थी उनमें दिग्विजय सिंह शामिल थे, पर बाद के दिनों में नीतीश कुमार से उनके संबंध खराब हो गए थे। एलजेपी एलजेपी को एलजेपी को अपनी एकमात्र महिला सांसद बीना देवी के, के टिकट के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है। कारण है कि मुंगेर की सीट जदयू के खाते में जा रही है, ललन सिंह उम्मीदवार हो रहे हैं। ऐसे में बीना देवी को कहां से टिकट दिलाया जाए? रामविलास पासवान के समक्ष चुनौती है। बीना देवी की पहचान सूरजभान सिंह की पत्नी के रूप में अधिक है और सूरजभान सिंह Bihar के बाहुबली भी हैं, भूमिहार जाति से आते हैं, प्रतिनिधित्व का भी सवाल है। तो ऐसी स्थिति में बीना देवी को टिकट कहां से दिलाया जाए, यह यक्ष प्रश्न है। जदयू जदयू में जदयू ने 2014 में आपको मैंने बताया कि दो ही महिला प्रत्याशी उतारे थे, अश्वमेध देवी को उजियारपुर से, meena singh को arrah से। दोनों मौजूदा सांसद थी, दोनों चुनाव हार गए थे। 2019 की बात करें तो अश्वमेध देवी का चुनाव लड़ पाना उजियारपुर से तो बिल्कुल संभव नहीं दिखता है। कारण यह है कि उपेंद्र कुशवाहा ने नज़र गड़ा रखी है उजियारपुर पर और वो उजियारपुर लड़ने जाते हैं उपेंद्र कुशवाहा, तो दोनों सूरत में अश्वमेध देवी के लिए मुश्किल है। उपेंद्र कुशवाहा एनडीए में रहते हैं तो अश्वमेध देवी का टिकट का सवाल ही पैदा नहीं होता है। महागठबंधन में जाते हैं उपेंद्र कुशवाहा, उजियारपुर से लड़ते हैं तो नित्यानंद राय वहां से चुनाव लड़ेंगे। बात रही मी, meena singh की। meena singh arrah से, तो meena singh की दावेदारी मजबूत है, क्योंकि यदि जदयू एक महिला प्रत्याशी उतारेगा तो meena singh को टिकट इस बहाने मिल जा सकता है। वह लगातार एक्टिव भी रही हैं arrah में।
और पिछले कई महीनों से लगातार कैंपेन कर रही हैं। पिछले पाँच वर्ष भी उन्होंने क्षेत्र नहीं छोड़ा है। और मीना सिंह के टिकट की चर्चाओं ने राजकुमार सिंह जो भाजपा के सांसद हैं, केंद्र में मंत्री हैं, उनको परेशान कर रखा है। पिछले कई दिनों से वह arrah को संतुष्ट करने में लगे हैं कि टिकट उन्हें ही मिलेगा। पर समझने वाले कहते हैं कि मीना सिंह को लेकर सीरियस कंसिडरेशन है जदयू में। कारण है कि किसी महिला को जदयू चुनाव तो लड़ाएगा, जदयू के पास दूसरी कोई ऐसी शख्सियत महिला दिख नहीं रही है जिसे मैदान में उतारा जाए। सुहेली मेहता अभी अभी एंट्री की हैं, तो सुहेली मेहता के चुनाव लड़ने में दिलचस्पी है। आलोक मेहता की बहन भी हैं, खगड़िया खगड़िया से वो चाहत रखती हैं। पर दिक्कत यह है कि भाजपा के पास एकमात्र कुशवाहा नेता सम्राट चौधरी हैं। सम्राट चौधरी खगड़िया से चुनाव लड़ना चाहते हैं। सम्राट चौधरी के पिता शकुनी चौधरी खगड़िया से सांसद रह चुके हैं। कांग्रेस में रंजीता रंजन सिटिंग है सुपौल से, कोई दिक्कत ही नहीं है टिकट में। मीरा कुमार का भी सासाराम से टिकट फाइनल है। गोपालगंज को लेकर अब कांग्रेस की कोई दिलचस्पी नहीं है, ज्योति भी बहुत एक्टिव नहीं है। बात आरजेडी की, 2014 में पांच महिला उम्मीदवार थी, पर 2019 में यह तय मानिए कि छपरा से, मतलब सारण से राबड़ी देवी चुनाव नहीं लड़ने जा रही हैं। अब सारण से चुनाव कौन लड़ेगा यह तय होना है। बड़ा सवाल है न सिर्फ पार्टी के भीतर बल्कि लालू फैमिली के भीतर भी कि कौन वहां से चुनाव लड़ेगा। मीसा भारती पाटलिपुत्रा से फिर चुनाव लड़ने को आमादा हैं, हालांकि उनके उन्हें चुनाव लड़ने की जरूरत नहीं है, वह राज्यसभा में हैं, पर लगातार कैंपेन कर रही हैं। समझना यह भी चाहिए कि मीसा भारती यदि चुनाव जीत भी जाती हैं तो राजद की राज्यसभा की एक सीट चली जाएगी, क्योंकि उपचुनाव होंगे तो उस सीट पर एनडीए का कब्जा हो जाएगा। पर मीसा भारती ने ठान रखा है कि चुनाव लड़ेंगे 2019 में, रामकृपाल यादव से फिर भिड़ना है। कांति सिंह karakat से फिर चुनाव लड़ना चाहती हैं, पर टिकट ले पाएंगी इसमें थोड़ा संदेह है। हिना साहब का सिवान में टिकट कौन काटेगा? सवाल हिना साहब का नहीं है, सवाल शहाबुद्दीन का है। सवाल शहाबुद्दीन का और शहाबुद्दीन को छोड़ पाने की स्थिति में राजद अभी तो नहीं है। कृष्णा यादव खगड़िया, रणवीर यादव की पत्नी, खगड़िया को लेकर क्या समीकरण बैठता है, किसके महागठबंधन में किसके खाते में यह सीट जाती है, यह देखा जाना है, क्योंकि महबूब अली कैसर जो लोजपा के मौजूदा सांसद हैं वह भी पाला बदलने में लगे हैं। तो कृष्णा यादव का टिकट किस करवट बैठेगा? कृष्णा यादव मजबूत दावेदार हैं। हर परिस्थिति में कहा जाता है कि खगड़िया में रणवीर यादव के नाम डेढ़ से दो लाख वोट है, तो ये स्थिति परिस्थिति बन रही है। 2019 में महिलाओं की भागीदारी बढ़ती है, घटती है, यह देखा जाना दिलचस्प होगा कि 40 लोकसभा क्षेत्रों में कितनी महिला सांसद का चुनाव लड़ती हैं और कितना चुनाव जीतकर सांसद पहुंचती है। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।